Hello everyone, welcome to computer teaching career by rakhi choubey. इस वीडियो में हम लोग teaching aptitude के I think ये पार्ट सेवन है, मतलब 300 क्वेश्चंस हमने कर रखे हैं। तो चलिए 301 से क्वेश्चंस करेंगे। ओके, जिन छात्रों के माँ बाप नहीं हैं तो आप एज अ टीचर आप क्या करोगे वैसे स्टूडेंट के साथ जिनके मम्मी पापा नहीं है तो आप क्या करोगे उनके साथ? सहानुभूति देकर उनको प्रश्न रखने का कोशिश करेंगे। ओके, ठीक है, मूव टू नेक्स्ट। छात्रों की समस्याओं को जानने के लिए आप क्या करेंगे? अगर आप टीचर हैं तो अगर स्टूडेंट जो है उनके कुछ प्रॉब्लम्स हैं या क्वेरी है, उनको जानने के लिए आप लोग क्या करेंगे, कौन सा एक्टिविटी लेंगे? आत्मीय संबंध बनाएंगे। ओके, क्या करेंगे, उनसे रिलेशन ऐसा अच्छा बनाएंगे, कोशिश करेंगे फ्रेंडली रहने का, ताकि बच्चे जो है वो क्या कर सकें, अपने प्रॉब्लम्स को हमसे शेयर कर सके। ओके, मूव टू नेक्स्ट। छात्रों को चरित्रवान एवं अनुशासित बनाने के लिए आप जो बच्चे हैं उनको क्या करना है, हमें चरित्रवान बनाना है, उनका जो कैरेक्टर है वो अच्छा हो, डिसिप्लिन्ड में वो बच्चे रहें, उसके लिए हम लोगों को क्या करने की ज़रूरत है, स्वयं चरित्रवान एवं अनुशासित होंगे। क्या करेंगे, ऑब्वियसली अगर हम लोग कोई भी क्वालिटी बच्चे में देखना चाहते हैं उसके लिए पहले स्वयं को बदलने की ज़रूरत है। वो सारी क्वालिटी हमें अपने आप में बिल्ड करना होगा, तभी हम लोग उसको कहाँ देख पाएंगे, बच्चों के अंदर देख पाएंगे। Okay, move to next, move to next. शिक्षा के क्षेत्र में आरक्षण लागू होने से, एजुकेशन सिस्टम में जो ये रिजर्वेशन का सिस्टम है वो लागू करने से क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, सामाजिक रूप से पिछड़े व्यक्ति को सहायता मिलती है। ये एक फैक्ट है, बाकी हालांकि ये जनरल वालों के साथ गलत भी होता है, बट ये एक फैक्ट है कि इससे जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं उनको ऊपर उठने में क्या सहायता मिलती है। ओके, मूव टू नेक्स्ट। शिक्षण के हर व्यक्ति प्रवीण नहीं हो सकता, आप मानते हैं, आप क्या मानते हैं कि शिक्षण का क्षेत्र बहुत ही क्या है, व्यापक व्यापक है। बिल्कुल सही बात है, एजुकेशन का कोई अंत नहीं है, सीखने सिखाने का जो काम है, मतलब कोई टीचर है तो ऐसा नहीं है वो उसको हर एक चीज़ का नॉलेज होगा, बिल्कुल नहीं, नॉलेज का कोई एंड he नहीं है। ठीक है, मूव टू नेक्स्ट। शिशु शिक्षा के संबंध में आपकी क्या राय है? क्या राय है? शिशु शिक्षा की जिम्मेदारी माँ के ऊपर होनी चाहिए। हम लोगों ने इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी किए थे कि जो प्राइमरी स्कूल के बच्चे होते हैं जनरली हमें वहाँ पे जो वुमेन टीचर्स देखे थे हम लोग, तो वुमेन टीचर्स का पीछे का रीज़न क्या है, क्योंकि वो एज अ मदर भी बच्चों को हैंडल करना जानती है, इस वजह से जो छोटे बच्चों के क्लासेस में हमें फीमेल टीचर ज़्यादा दिखने को मिलते हैं। ओके, मूव टू नेक्स्ट। आप देश की दिशा बदलने में किसकी भूमिका को महत्वपूर्ण मानते हैं? किसकी भूमिका को महत्वपूर्ण मानते हैं?
तो करेक्ट ऑप्शन जो है वो क्या है? शिक्षकों के रच रचनात्मक कार्यों की। किसकी? शिक्षकों के रचनात्मक कार्यों की। ओके, मूव टू नेक्स्ट। एक शिक्षक के रूप में आप किस भावना को बढ़ाने में मदद करेंगे? अगर आप एज अ टीचर हैं तो कौन सी भावना को बढ़ाने में मदद करेंगे, आप अप्रिसिएट करेंगे? दैट वन इज जाति धर्म के नाम पर कोई भेदभाव नहीं हो। बिल्कुल सही है, वो जरूरी नहीं है बस क्लास में ही फॉलो करना, हमें हर जगह ही है ये तो आजकल इस जनरेशन में जाति धर्म के नाम पर हमें क्या कोई भेदभाव नहीं करना है। सारे इंसान हैं, सारे एक धर्म से, वो सब इंसान है, उनके अंदर भी वही ब्लड है जो लाइक किसी अदर कम्युनिटी में है, कोई डिफ्रेंशिएट हमें नहीं करना। एज अ टीचर क्लास में तो हमें बिल्कुल भी आ, ये डिफ्रेंशिएट नहीं करना है कि ये उस जाति के बच्चे हैं, ये उस धर्म के बच्चे हैं, नहीं। हमारे लिए एज अ टीचर सारे बच्चे क्या हैं, <coughs> सॉरी, समान है। ओके, मूव टू नेक्स्ट। एक अध्यापक के विषय में आपका विचार है, एक टीचर के बारे में आप क्या सोचते हैं? उसे किताब के अलावा सहायक सामग्री के साथ पढ़ना पढ़ाना चाहिए। बिल्कुल सही बात है, बुक से तो हम पढ़ा ही रहे हैं, बट बुक के अलावा हमारे पास एक्स्ट्रा और भी मटेरियल होने चाहिए, नोट्स होने चाहिए, कोई सॉफ्ट कॉपी, कोई टेक्नोलॉजी के थ्रू पढ़ा रहे हैं, कोई हार्ड कॉपी मतलब प्रिंटेड होने चाहिए। तो अलग अलग हमारे पास टेक्निक होनी चाहिए, अलग अलग मटेरियल्स होनी चाहिए, ताकि उसके यूज से हम लोग क्या कर सके, अपने क्लास को इफेक्टिव बना सके। ओके, मूव टू नेक्स्ट। शिक्षण कार्य में आदर्श और नैतिकता से नैतिकता से आप क्या समझते हैं? जो शिक्षण कार्य है उसके अंदर अगर आदर्श और नैतिकता हो, इससे क्या निकल के आता है रिजल्ट? शिक्षक और छात्रों में आदर्श और नैतिकता का बोधगम्य। Okay, option B is correct. Next, आप शिक्षण व्यवसाय को क्यों अपनाना चाहते हैं? आप क्यों टीचर बनना चाहते हैं? छात्रों के साथ नए नए अनुभव प्राप्त करने के लिए। बिल्कुल सही बात है, छात्रों के साथ क्या करना है आपको, एज टीचिंग लाइन में आप क्या है, हमेशा ही नया नया एक्सपीरियंस ही फील करोगे, हर एक जगह हर एक कुछ ना कुछ आपको नया सीखने को मिलेगा। मूव टू नेक्स्ट। अध्यापक का प्रमुख दायित्व है, एज अ टीचर आपकी जो फर्स्ट प्रायोरिटी है, रेस्पॉन्सिबिलिटी है, वो क्या है? बच्चों के विकास पर समुचित ध्यान देना। ऑब्वियसली हमें ओवरऑल जो एक स्टूडेंट है उसके ही विकास पे ध्यान देना है। ओके, मूव टू नेक्स्ट। वर्तमान में शिक्षा के गिरते स्तर का प्रमुख कारण है, क्या है मेन रीजन? जवाबदेही के निर्धारण की कमी। बिल्कुल जो टीचर्स हैं वो क्या है, मतलब लाइक रेस्पॉन्सिबल रेस्पॉन्सिबल नहीं है, और परीक्षा व्यवस्था एवं मूल्या मूल्यांकन की खामियां। बिल्कुल बहुत सारे जगह ऐसा मिलेगा, जो एजुकेशन सिस्टम है या फिर जो ये रिजल्ट का मतलब जनरली क्या होता है, धांधली होने लगी है हर जगह ही, हर वैकेंसीज में, हर एग्जाम्स में, तो ये सब की वजह से क्या है, टीचर का जो स्तर है वो गिरे जा रहा है। ओके, नेक्स्ट है, आपकी दृष्टि में अध्यापन व्यवसाय है, क्या व्यवसाय है? मान लीजिए जीवन प्रयत्न पठन पाठन का। किसका? जीवन पर्यंत पठन पाठन का। ओके, मूव टू नेक्स्ट। अध्यापक के किस व्यवहार का छात्रों पर सर्वाधिक हानिकारक प्रभाव पड़ता है? टीचर के कौन से बिहेवियर का स्टूडेंट के ऊपर हार्मफुल इफेक्ट होता है? तो ऑब्वियसली वो बिहेव कोई मिसबिहेवियर ही होगा। वो कौन सा होगा? अध्यापक का कुल छात्रों के साथ पक्षा पक्षपातपूर्ण व्यवहार। क्या है? लाइक टीचर क्या करते हैं, कुछ स्टूडेंट के बीच में, लाइक स्टूडेंट जो होते हैं हमारे क्लास में, उनके बीच में पार्शियलिटी जब करने लगते हैं तो ऑब्वियसली बच्चे के उसका बच्चों के ऊपर उसका हार्मफुल इफेक्ट होगा। ओके, मूव टू नेक्स्ट। आधुनिक भारतीय परिवार अपने बच्चों में जिस उद्देश्य की पूर्ति पूर्ति में असफल रहे हैं वह क्या है? जो न्यू जनरेशन का जो इंडिया है उसमें क्या है, बहुत सारे फैमिलीज ऐसे हैं जिसमें बच्चों का जो उद्देश्य है उसको पूर्ण नहीं कर पाते हैं पेरेंट्स। इसके पीछे क्या रीजन है? सुरक्षा संबंधी उद्देश्य। बिल्कुल आजकल जो है लोग क्या है इनसिक्योर फील करते हैं और इसी इनसिक्योरिटी के वजह से क्या है कहीं ना कहीं वो बच्चे जो करना चाहते हैं उनको वो करने से रोक रहे हैं। ओके, मूव टू नेक्स्ट। तीन या चार वर्ष के बालक के लिए उचित दंड हो सकता है। थ्री या फोर इयर्स का अगर कोई बच्चा है उसको आप क्या पनिशमेंट दोगे? तो क्या करेंगे, उसे उसकी माता पिता की उपेक्षा का भय दिलाएंगे। बिल्कुल सही बात है, इससे ज़्यादा क्या कर सकते थी, छोटे बच्चों के साथ हमें मारपीट लाइक उनको ऐसा पनिशमेंट नहीं देना है कि वो फिजिकली हार्म्ड हो। जनरली फिजिकली हार्म्ड तो कोर्ट ने बैन ही किया है, बट छोटे बच्चों के साथ हम बिल्कुल नहीं स्ट्रिक्ट हो सकते हैं। ओके, मूव टू नेक्स्ट। पूर्ण वेट, यस, पूर्ण अनुशासित कक्षा ही पहचान है। पूर्ण जो अनुशासित लाइक पूरे फुल डिसिप्लिन्ड हो क्लास में, इसका क्या पहचान है? तो छात्रों की पठन पाठन प्रक्रिया में पूर्ण रुचि एवं शांतिपूर्ण भागीदारी। क्या होगा? लाइक जो उनका सिलेबस प्रोसेस है उन सब में इंटरेस्ट बहुत अच्छा हो, क्लास में हमेशा शांतिपूर्वक क्लास हो, शोर शराबा नहीं हो रहा है, मतलब क्लास डिसिप्लिन्ड वे में चल रहा है। ओके, मूव टू नेक्स्ट। प्रभावी शिक्षक की कौन सी बात छात्र को अच्छी लगती है? जो अच्छे टीचर होते हैं लाइक इम्प्रेसिव वे में वो पढ़ाते हैं, इफेक्टिव हैं, तो उनकी कौन सी बात स्टूडेंट को अच्छी लगती है? तो कौन सी अच्छी लगती है? उसका पूरा व्यक्तित्व। क्या अच्छा लगता है? उसका पूरा ऑब्वियसली ओवरऑल कैरेक्टर ही जो है टीचर का। लाइक एक टीचर को आप उसके पर्सनैलिटी से नहीं जज कर सकते कि वो टीचर दिखने में ही बहुत अच्छे हैं तो बहुत अच्छे टीचर है। नो, ओवरऑल जो कैरेक्टर है लाइक उनका dressing, discipline, way of talking, way of representation, वे ऑफ एक्सप्रेसिंग, जो भी चीज़ वो पढ़ा रहे हैं क्लास में, उन चीज़ों को पढ़ाने की उनका जो कंट्रोल है उनके सब्जेक्ट पे, तो इन सभी चीज़ों को देख के ही छात्र वो सब क्या करते हैं, क्राइटेरिया एक फिक्स करते हैं, वो अच्छे लग रहे हैं, ठीक है। मूव टू नेक्स्ट, प्रभावी शिक्षक होने की बहुत कम संभावना किसकी है? तो किसकी है? वह जो हर समय अपनी विद्वता का बखान करे। एग्जैक्टली बहुत सही बात है। मान लीजिए एज अ टीचर अभी मैं सिर्फ आप लोगों के सामने हमेशा यही गाऊँ, मैंने मास्टर कर रखा है, मैंने ये कर रखा है, मैंने वो कर रखा है, इससे आपको क्या बेनिफिट है? एक बात बताइए, टीचर ने कुछ भी कर रखा है, इससे क्या? हाँ एक बेनिफिट है कि ठीक है वेल एजुकेटेड टीचर है, वो हमें अच्छा पढ़ाएंगे, बट ये नहीं है इसका मतलब कि मैं हमेशा ही अपनी विद्वता का बखान करे। नेक्स्ट है वह जिसकी पढ़ाने में कोई रुचि नहीं है, वो ऐसे टीचर जिनको कोई इंटरेस्ट ही नहीं है पढ़ाने में, तो क्या फ़ायदा। बिल्कुल वैसे टीचर को कोई बच्चा नहीं सुनना चाहेगा, पसंद ही नहीं करेगा, उसको इफेक्टिव वे में नहीं लेंगे, उस टीचर को सीरियस ही नहीं लेंगे बच्चे। मूव टू नेक्स्ट, अध्यापक अपने प्रयास में कभी कभी असफल नहीं होगा। जो एक टीचर है वो अपने कोशिश में कभी असफल नहीं होगा यदि यदि वो क्या करे, उसके अंदर धैर्य हो और वह जल्द परिणाम पाने के चक्कर में ना पड़े। Option B is right. Okay, ये सही बात है। एक एज अ टीचर हमारे अंदर पैसेंस होना बहुत ज़रूरी है। ये नहीं कि बिल्कुल इंस्टेंट जो है, आजकल लोगों को इंस्टेंट चीज़ें बहुत पसंद आती है, तो ऐसा नहीं है कि पढ़ाई टीचर है तो हमें इंस्टेंट चीज़ें पसंद होनी चाहिए। हमें क्या करना है, धैर्य रखना है, जल्दी जल्द से जल्द हमें रिजल्ट आ जाए उस चक्कर में नहीं पड़ना है। ओके, मूव टू नेक्स्ट, आपकी नज़र में कौन सबसे अच्छा अध्यापक है, कौन सबसे अच्छा टीचर है? तो क्या होगा, जो विषय वस्तु के मुश्किल पक्षों को भी आसान करके समझाता हो। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट। एक अच्छा टीचर आप उसको ही कह सकते हैं जो जिनका जो सिलेबस है, लाइक कोई बच्चा उनको मैथ से बहुत डर लगता है, बट ऐसे मैथ के टीचर है जो मैथ को यूं चुटकियों में आसानी से समझा देते हैं उस बच्चे को भी, तो वैसे टीचर सबसे अच्छे टीचर कहलाते हैं, अध्यापक माने जाते हैं। ओके, मूव टू नेक्स्ट, शिक्षक छात्र के लिए, शिक्षक जो है वो छात्र के लिए क्या है, तो मित्र व हितैषी की स्थिति में होता है। किस स्थिति में है? मित्र व हितैषी की स्थिति में होता है। ओके, मूव टू नेक्स्ट, शिक्षक का वह गुण जो उसे अन्य व्यवसायियों से अलग करता है वह क्या है? देख लीजिए इसको, ये क्वेश्चन बहुत ही लाइक अच्छा है, इम्पैक्टफुल है। क्या होगा? अध्ययनशीलता। टीचर्स के अंदर कौन सा ऐसा कैरेक्टर है जो दूसरे किसी फील्ड से आपको अलग बनाता है? दैट वन इज अध्ययनशीलता। ओके, मूव टू नेक्स्ट, जो छात्र कक्षा में निरंतर प्रश्न पूछते रहते हैं उन्हें क्या करना चाहिए? कोई ऐसा स्टूडेंट जो बार बार कंटिन्यू वो हमेशा क्या है क्वेश्चन पूछते रहते हैं, तो उनको क्या करना चाहिए? उन्हें लगातार प्रश्न पूछने के लिए प्रोहित, प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। बिल्कुल सही बात है, ऐसा नहीं उसे डांट के चुप करा के बैठा दें, हम लोग अप्रिसिएट करेंगे ताकि जो दूसरे बच्चे हैं वो भी उनको देख के सीखे, वो भी इंस्पायर्ड हो, वो भी अपनी क्वेरी सॉल्व करे और इससे क्या होगा, हमारा क्लास जो है वो भी क्या होगा, इंटरेक्टिव होगा। Okay, so move to next. आपके विचार में शिक्षा का उद्देश्य, हमारे विचार में शिक्षा का क्या उद्देश्य है? तो बालक में आत्मविश्वास पैदा करना है। बालक में क्या करना है हम लोग को? आत्मविश्वास पैदा करना है। ओके, सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है उसको इंक्रीज करना है। मूव टू नेक्स्ट। पाठ्य में नैतिक शिक्षा के शामिल करने के विषय में आपका क्या विचार है, क्या सोचते हैं आप? तो यह छात्रों के चरित्र के विकास के लिए लाभकारी हो सकती है। बिल्कुल सही बात है। आ, इससे क्या होगा, हमारा जो कैरेक्टर है वो अच्छा बिल्ड होगा। ओके, मूव टू नेक्स्ट। आपके विचार में शिक्षा क्या है? हमारे नॉलेज में शिक्षा, एजुकेशन जो है वो क्या है? समाज सुधार का साधन एवं माध्यम है। क्या है? समाज सुधार का साधन है और माध्यम है। ओके गाइस, एक बात बता दूं, मैंने वीडियो अपलोड कर दिया, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो देख लीजिए। वो जो हम लोग का एग्जाम प्रिपरेशन का जो लेवल होगा, मतलब हमें किसे फॉलो करना है, केबीएस को, एनबीएस को, डी ट्रिपल एस बी या फिर कोई स्टेट लेवल, तैयारी कैसे करनी है, कहाँ से करनी है एग्जैक्ट, इस पे एक डिटेल्ड वीडियो मैंने डाल दिया है, आप लोग उसे देख लीजिए, काफ़ी हेल्पफुल होगा वो। ओके, और हाँ, एक ये टीचिंग पैडागोजी जो हिंदी वाले हैं उनके लिए है कि टीचिंग पैडागोजी इंग्लिश में जो क्वेश्चंस है ना, मतलब पैडागोजी के अंदर जो टीचिंग एप्टीट्यूड का इंग्लिश में, इंग्लिश मीडियम वालों में जो फर्स्ट वीडियो है उसको आप लोग देखिए, क्योंकि वो क्वेश्चंस मैंने हिंदी में नहीं करा रखा है, वो क्वेश्चंस इनसे अलग है। ओके, मतलब यूनिक है, तो उसको भी देखना है और काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस है उसमें। ओके, चलिए करते हैं। एक शिक्षक को एक शिक्षक को ज्ञान के अलावा अपने विद्यार्थियों को और क्या सिखाना चाहिए? एक टीचर को ज्ञान के अलावा अपने स्टूडेंट को और क्या सिखाना चाहिए? तो लक्ष्य प्राप्ति के लिए अथक प्रयास, बिल्कुल सही बात है। आप अपने एम के लिए क्या हो, हमेशा डेडिकेटेड हो। विपरीत परिस्थितियों में भी संयम एवं संतुलन न खोना, बिल्कुल अगर सिचुएशन हमारे फेवर में नहीं है तो भी हमें अपने आप को कंट्रोल में रखना है। ओके, समय का सदुपयोग करना है, टाइम का हमेशा ही क्या करना है, मैनेजमेंट करना है, यूज करना है। इट मीन्स ये सारे ऑप्शन सही है, option D is correct. Okay, move to next. बच्चों के पढ़ाई के प्रति गंभीर न होने का कारण क्या है? आजकल के बच्चे जो है वो सीरियस नहीं है एजुकेशन को लेके, अपने क्लास को लेके, होमवर्क को लेके, तो इसके पीछे क्या रीजन है? जीवन के स्पष्ट लक्ष्य का अभाव, मतलब एम ही क्लियर नहीं है। और दूसरा क्या है, शिक्षा के द्वारा उन्हें पुष्ट पोषण ना मिलना। क्या मिलना? उन्हें पुष्ट पोषण ना मिलना। सो ऑप्शन Option A and B both are correct, option D. Okay, move to next. शिक्षा के स्वरूप के संबंध में आपका क्या विचार है, आप क्या सोचते हैं शिक्षा के बारे में? तो करेक्ट ऑप्शन जो है इसका वो क्या है, देखिए सभी हैं, शिक्षा सभी को मिलनी चाहिए, बिल्कुल सही बात है। शिक्षा ऐसी हो जो व्यक्ति को आगे चलकर स्वावलंबी बनाए, बिल्कुल शिक्षा हमें हमें ऐसी एजुकेशन प्राप्त करनी है जो आगे चल के हमें सेल्फ डिपेंडेंट बना दे। शिक्षा ऐसे ही हो जो देश के सभी नागरिकों को एक सूत्र में बांध सके, बिल्कुल हमारे बीच जो ये कास्ट डिफ्रेंसिएशन और बहुत सारी जो डिफ्रेंसिएशन है उसको ख़त्म करे, बिल्कुल नेशन, हम लोग एक नेशन के हैं, सारे एक है, तो ये जो सारे ऑप्शन है वो करेक्ट होगा। Okay, option D is correct. Move to next. आप कक्षा में पढ़ा रही हैं उस समय आचार्य द्वारा बुलाए जाने पर आप क्या करेंगे? अगर आप क्लास में पढ़ा रही हैं और प्रिंसिपल ने आपको बुला लिया तो उस टाइम आप क्या करोगे? जो है घंटा समाप्ति के बाद ही जाएंगी, लाइक आपका जब लेक्चर ओवर हो जाएगा उसके बाद ही जाएंगे, क्लास को इंटरप्ट करके नहीं जाएंगे। बट बिल्कुल नहीं ऐसा, जनरली मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ तो ऐसा कुछ नहीं होता है। प्राइवेट स्कूल में अगर आप हैं और आपको टीचर जनरली पहली बात प्रिंसिपल ना बीच में बुलाते ही नहीं है, अगर कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ना हो तो वो बुलाते ही नहीं है। बट इन केस अगर वो बुला रहे हैं तो उस टाइम जाना किसी किसी सिचुएशन में ज़रूरी पड़ जाता है, क्योंकि वो मे बी पेरेंट्स आए, पेरेंट्स के साथ आपकी मीटिंग फिक्स कराई गई हो, कुछ कई सारे और भी रीजंस हो सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है सिचुएशन पे कि कई बार हमें जाना भी पड़ता है और कई बार हम लोग लेक्चर ओवर होने के बाद जाएं। ओके, बट यहाँ पे जो ऑप्शन है उसके अकॉर्डिंग यही सही है कि आपका जो लेक्चर खत्म हो जाएगा, ओवर हो जाए, उसके बाद आप जाएंगे। Okay, option B is correct. Move to next. एक अध्यापक के रूप में शिक्षक अभिभावक एसोसिएशन में आप क्या करेंगे? सक्रिय भाग लेंगे, हमेशा ही एक्टिव रहेंगे उसमें। ओके, मूव टू नेक्स्ट। आपको एक विचार गोष्ठी में जाना है तथा कक्षा में महत्वपूर्ण पाठ का अध्यापन भी करना है, तो आप क्या करोगे? विचार गोष्ठी में नहीं जाएंगे। ऑब्वियसली क्लास लेना ज़्यादा जरूरी है हमारा किसी गोष्ठी को अटेंड करने से ज़्यादा। ओके, नेक्स्ट। विद्यालय में अपना निश्चित स्थान बनाने के लिए शिक्षक को चाहिए कि वह, अगर आपको स्कूल के अंदर अपना एक इमेज अच्छा बनाना है तो उसके लिए आप क्या करोगे? अपने उत्तरदायित्व में आस्था रखें। बिल्कुल आपकी जो रेस्पॉन्सिबिलिटी है उसको अगर आप बिल्कुल उसके लिए डेडिकेटेड रहिए हमेशा ही, तो आ, स्कूल में एक अच्छा इमेज बनता है इसे। ओके, नेक्स्ट है, अध्यापकों को नियमित रूप से समाचार पत्र और पत्रिकाएं पढ़नी चाहिए, जिससे वे, जिससे क्या होगा, किसको इम्प्रूव कर पाएंगे हम लोग, तो अपना जनरल नॉलेज भी इम्प्रूव होगा और छात्रों को सम, सामयिक ज्ञान दे सके, ओवरऑल जो ज्ञान है उनको हम लोग दे सके। ओके, सारी चीज़ों का नॉलेज। मूव टू नेक्स्ट। आप विद्यालय के प्रधानाचार्य हैं, कुछ साथी आपकी दबी जुबान से आलोचना करते हैं, तो आप क्या करेंगे?
आत्मनिरीक्षण करेंगे। बिल्कुल सही बात है, हम लोग प्रिंसिपल ही हैं, डायरेक्टर ही हैं, तो क्या हुआ, हमें क्या करना है, सबके साथ पोलाइटली बिहेव करना है। ओके, और अगर ऐसा कोई इशू है तो हमें अपना निरीक्षण करना है और उसे इम्प्रूव करना है। ओके, मूव टू नेक्स्ट। एक विद्यार्थी के असामाजिक व्यवहार को सुधारने के लिए कौन सा कार्य नहीं करना चाहिए? कौन सा कार्य नहीं करना चाहिए हमें? दूसरे विद्यार्थी से कहना कि वह उसके साथ ना रहे। बिल्कुल सही बात है, अगर कोई स्टूडेंट बुरा है तो हम ऐसा नहीं कर सकते कि दूसरे बच्चों को भी सलाह देने लगे नहीं उसको अलग कर दो और तुम सब अलग रहो। नहीं, हमें क्या करना है, उसे इम्प्रूव करना है। ओके, नेक्स्ट है, आपके विद्यालय में कुछ शिक्षक ट्यूशन को अपना व्यवसाय समझते हैं तो आप स्थिति में क्या करेंगे? क्या करेंगे आप बताइए? उससे होने वाली हानियों को बताएंगे। उससे होने वाले हानियों को बिल्कुल एक रेस्पेक्ट ही खत्म हो जाता है। अगर आप स्कूल में ना पढ़ाओ और आप टोटली ट्यूशन पे ही फोकस करो कि बच्चों को वहाँ नहीं पढ़ा के उनको बोले हमारे पास ट्यूशन में आओ तो पढ़ो, ये एक तरह से बिजनेस हो गया है आजकल। बट ठीक है, हम लोग क्या करेंगे, अगर ऐसे कोई टीचर हमारे कॉन्टैक्ट में आते हैं तो हम लोग उसको समझाएंगे कि इसके ये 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 हार्मफुल इफेक्ट है। ओके, मूव टू नेक्स्ट। अगर कोई आपके कार्यों में बार बार बाधा डालने की कोशिश करता है तो आप क्या करोगे? उसमें उसके इस इसका कारण पूछकर, मतलब इसका जो भी रीजन है, बार बार बाधा डालने का क्या रीजन है पूछकर प्रत्युत्तर देते हैं। उसको क्या करेंगे हम लोग, आंसर करेंगे, फिर उसका जो भी प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करेंगे। ओके, नेक्स्ट है, भरसक प्रयासों के बावजूद जब सफलता ना मिले तो समझना चाहिए, क्या समझना चाहिए? प्रयासों में कहीं कोई कमी रह गई थी, आपने अपनी हंड्रेड परसेंट एफर्ट लगा दिए, उसके बावजूद भी कहीं ना कहीं स, अ, मतलब सक्सेस नहीं हो पाए, तो हमारे एफर्ट्स में मे भी कहीं क्या है, कोई कमी रह गई है। ओके, नेक्स्ट है, जब आप स्वयं निर्णय लेने में सक्षम नहीं है तो आप किसका परामर्श उपयुक्त समझते हैं? उस टाइम किसका समझते हैं हम लोग यूजफुल? अपने सगे संबंधियों का। बिल्कुल सही बात है, बट आज के जो रिलेशन वाले हैं उनसे हम लोग ना ही कुछ पूछें, अपने लिए परामर्श लेने जाएं तो ज़्यादा बेटर है। आई थिंक इसका रीज़न आप लोग को भी पता है। और सेकंड है मित्रों का, बिल्कुल फ्रेंड से हम लोग सजेशन लेते हैं, और अपने माता पिता से बेस्ट है, इनसे तो लेना ही लेना है हमें किसी भी सिचुएशन में। So the correct option is ये सभी। क्या होगा? ये सभी। ओके, और नेक्स्ट है, आप अपने दैनिक जीवन में महत्व देते हैं, किस चीज़ को अपने डेली लाइफ में वैल्यू देते हैं? तो आदर्श और नैतिकता की रक्षा को। क्या करना है हमें? अपने आदर्श को और नैतिकता की रक्षा करना है। ऑब्वियसली इसके, इसका बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है और इस पे हमेशा हमें फोकस प्रायोरिटी देनी है इन चीज़ों पे। ओके, नेक्स्ट है छोटे छोटे बच्चों को पढ़ाने के प्रति आपका विचार कैसा है? छोटे छोटे बच्चों को अगर आपको पढ़ाना है तो आप क्या सोचते हो इस बारे में? उनको पढ़ाने से उनकी मना स्थिति की जानकारी मिलती है। बिल्कुल, अगर जब तक बच्चों से आप कम्युनिकेट नहीं करेंगे तब तक हमें पता नहीं चलता है कि वो बच्चा इंटरनली क्या सोच रहा है, क्या करना चाह रहा है, क्या उसके मन में है। ओके, और नेक्स्ट है, नेक्स्ट वन इज छात्र नैतिक शिक्षा को तभी ग्रहण कर सकते हैं जब क्या होगा, जब परीक्षा में इससे संबंधित प्रश्न पूछा जाए। बिल्कुल सही बात है। कोई ऐसा सब्जेक्ट मान लीजिए जो एग्जाम में नहीं आते तो हम लोग उसको लाइटली लेते हैं, बट कोई ऐसा सब्जेक्ट है जैसे ही पता चल जाए हमें ये एग्जाम में जरूर आएगा तो हम लोग कितना डेडिकेटेड होकर उसको पढ़ने लगते हैं। तो नैतिक शिक्षा भी ग्रहण करें, इसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा, परीक्षा में इसके संबंधित प्रश्न पूछने होंगे। ओके, मूव टू नेक्स्ट। छात्रों में पढ़ाई के साथ साथ खेल भावना को विकसित करने के लिए आपको क्या करना है, छात्रों के साथ खेलना चाहिए। बिल्कुल सही बात है, छात्रों के साथ खेलेंगे तो एक तो डिफरेंस कम होगा दोनों के बीच, टीचर और स्टूडेंट के बीच। दूसरा क्या होगा, पढ़ाई के साथ खेल भावना का भी विकसित होगा, डेवलपमेंट होगा, जो स्पोर्ट्स से रिलेटेड थिंकिंग है हमारे सोसाइटी में। ओके, मूव टू नेक्स्ट। आक्रामक आवेगों को सभ्य सामाजिक क्रियाओं में लगाना क्या कहलाता है? उदा उदा उदात्री उदात्तीकरण कहलाता है। क्या कहलाता है ये? उदात्तीकरण कहलाता है। ओके, नेक्स्ट है, पाठशाला जिस समुदाय के बच्चों के लिए होती है उसकी आवश्यकता के अनुरूप ही पाठशाला की क्या करनी चाहिए, पाठ्य चर्चा होनी चाहिए। बिल्कुल सही बात है, उसके अनुसार ही हमारा क्या है, पाठ्य चर्चा होनी चाहिए। नेक्स्ट है, पठन पाठन विधि के पठन पाठन विधि के निम्नलिखित चरणों में से किस चरण पर अध्यापक को सबसे अधिक समय देना चाहिए? तो कि, कौन से फेज पे हमें सबसे ज्यादा फोकस करना चाहिए? डैट वन इज प्रस्तुतिकरण। क्या होगा? प्रस्तुतिकरण। ओके, मूव टू नेक्स्ट। कक्षा शिक्षण की विशेष विश्लेषणात्मक विधि के अधीन छात्र, कक्षा शिक्षण जो है उसकी विशेष विश्लेषणात्मक विधि का जो अधीन है छात्र है वो क्यों, क्या रीजन माना गया है? ज्ञात से अज्ञात की ओर बढ़ता है। इससे क्या होता है? ज्ञात से अज्ञात की ओर बच्चे बढ़ते हैं। Okay, we have done 350 questions of teaching aptitude. आप लोग सब अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए इन सारे क्वेश्चंस को। कोई भी क्वेरी है या किसी क्वेश्चन पे कोई डाउट है तो आप लोग क्वेरी करके मतलब कमेंट करके पूछिए। और वीडियो जो भी first teaching aptitude English version जो है उसका फर्स्ट वीडियो आप लोग भी देखिए हिंदी मीडियम वाले, क्योंकि उसमें यूनिक क्वेश्चंस हैं। ओके, चलिए फिर मिलते हैं किसी और कोई और सीरीज अब स्टार्ट करेंगे, मे बी इंग्लिश और हिंदी, तो उसके लेक्चर्स में मिलते हैं। Okay, thank you.